चलिए अब कश्मीर चुनाव पर आते हैं। अभी पार्टी के लिए आप कश्मीर में काम कर रहे हैं, तो कश्मीर को, कश्मीर के जो उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद का इतिहास है उसको हम दो हिस्सों में बांट सकते हैं। एक पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस से पहले का, एक बाद का, ये बीच की एक लाइन है। पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को जो फैसला लिया गया था, क्योंकि आप पार्टी के बड़े नेता हैं, चुनाव समिति में भी हैं, क्या आपको या बाकी पार्टी में इसकी पहले से खबर थी, भनक थी?
नहीं, नहीं थी किसी को,
किसी को कोई अनुमान नहीं था।
बहुत बड़े बड़े लोगों को नहीं था। ये जिनको अनुमान था उन्होंने किया और बहुत अच्छे से किया। और आज देखिए कि पार्टी के बारे में जम्मू कश्मीर की वादियों में हम बैठे हैं, यहाँ पर वो धारा तीन सौ सत्तर समाप्त हो गई। लोगों को लगता है कि डेवलपमेंट चाहिए। कश्मीर में इतना खूबसूरत नज़ारा है, आप देखिए आपका कैमरा शूट कर रहा है, क्या ज़रूरत है विदेश जाने की। जो लोग लल्लन टॉप देख रहे हैं मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि आप कश्मीर वैली आइए, कोई दिक्कत नहीं है टूरिस्ट के लिए। जो आतंकवादी हैं उनको ऑल आउट कर दिया गया है और वो भी टूरिस्ट के लिए कोई ख़तरा नहीं है। दुनिया की सबसे खूबसूरत जगह है, आइए, ये अपना मुल्क है।
टूरिस्ट आने चाहिए, ठीक बात है, आ, पर आपको भी मौका अभी बीस दिन पहले मिला है। बीस दिन पहले मतलब कि अभी जो अभी इलेक्शन चुनाव हुए हैं उससे पहले अगर हम BJP का फ्रंटमैन अगर कश्मीर में देखते हैं तो राम माधव जी दिखते थे।
हाँ।
दो ये धारा तीन सौ सत्रह हटाने से पहले और उसके बाद भी ये अचानक उनको पीछे करके आपको आगे लाया गया है, पार्टी को आपकी ज़रूरत महसूस हुई है, ऐसे कैसे हो गया?
नहीं देखिए, यहाँ तो तरुण चुग जी प्रभारी हैं, अनुराग ठाकुर जी और हम दोनों चुनाव तक आए हैं। और
नहीं, वो जम्मू में है, कश्मीर में आप अकेले।
अब कश्मीर में देखिए, कश्मीर वैली में मेरी सभा में लोग आ रहे हैं। हम देखिए कहाँ कहाँ नहीं गए, सीताहरण गए, चौकी बल गए, कुलगाम गए, बडगाम गए, कुपवाड़ा गए, दक्षिण कश्मीर में गए, जहाँ महबूबा कहती थी कि भारत का तिरंगा उठाने वाला कोई नहीं मिलेगा। हमने उसी के इलाके में BJP का झंडा लहरा दिया है। पूरी कश्मीर की वादियों में BJP का झंडा लहरा रहा है। हमारी सभा में जो भीड़ आ रही है उससे गुपकार गैंग के लोग परेशान हैं। उनको लगता है कि भाई वो डेवलपमेंट पे बात ही नहीं करते, वो बात करते हैं साहब चाइना को दखल देने की बात करेंगे।
एक तो आप आ, क्योंकि आपके वो प्रतिद्वंदी हैं, तो ये गुपकार और गैंग उसको कहना कितना, ये शब्दावली
गैंगअप हुए ना, हमारी बिहार वाली हिंदी अंग्रेजी है तो गैंगअप हुए कि नहीं वो?
ये थोड़ा सा नेगेटिव शब्द है, गैंग से वासेपुर वाला।
अब अरे वो कहें चाइना को यहाँ दखल देने को करें तो बड़े पॉजिटिव हो गए, वो कहें कि पाकिस्तान से बातचीत करो तो बड़े पॉजिटिव हो गए। ये गैंग नहीं है तो क्या है? इनकी तो दुकानें हैं साहब। तीन डायनेस्टी है, नेहरू गांधी परिवार, जिसकी जिम्मेदार जम्मू कश्मीर की सारी समस्या की वो है।
उसके बाद पहले नेहरू जी ने 370 लगा के देश से नहीं जुड़ने दिया। उसके बाद राजीव गांधी आए, उन्होंने फर्जी चुनाव करा के, फर्जीवाड़ा करके जो लोग चुनाव के जो इलेक्शन पॉलिटिक्स में थे उनको दूर किया, सबसे बड़ा गुनाह किया वो। और उसके बाद जिसको चाहते थे, जो कांग्रेस का हो, जिसको चाहती थी मुख्यमंत्री बनाती थी। डेमोक्रेसी यहाँ आने क्या दी है? अटल बिहारी वाजपेयी जी के ज़माने में फ्री एंड फेयर पोल हुए थे, अब जाके हो रहे हैं। और जहाँ तक महबूबा का सवाल है, वो डेवलपमेंट पे बात ही नहीं करती। वो बात करती हैं कि पाकिस्तान से बातचीत करो। अरे भाई, आप जनता से बात करो ना जाके, आप बोलो ना डेवलपमेंट क्या किया आपने। ये एनसी के लोग जाके डेवलपमेंट पे बात करें, ये डेवलपमेंट पे बात नहीं करते। हम सिर्फ बात करते हैं dynasty free Jammu Kashmir, development युक्त जम्मू कश्मीर और corruption free Jammu Kashmir, DDC। इस पर बात क्यों नहीं करते वो लोग? तो इस पर कोई बात नहीं करेंगे, वो सिर्फ इंटरनेशनल बात करेंगे। आज जम्मू कश्मीर के अंदर आप आएँ, आप देखिएगा किस तरह से BJP के अंदर लोग काम कर रहे हैं। इतने वर्कर तो किसी अन्य राज्य में नहीं होंगे जितने यहाँ पे हमारे यहाँ। तो हम लोग काम कर रहे हैं,
गुपकार, उनका मुद्दा क्लियर है चुनाव में कि क्या होना है। थ्री सेवेंटी को बहाल करने की उनकी मांग है, स्टेटहुड को मांग लेकर है। आपका मुद्दा है, आप कह रहे हैं कि आपका डेवलपमेंट मुद्दा है।
सिर्फ डेवलपमेंट। हम डेवलपमेंट के मुद्दे पर चुनाव लड़ रहे हैं। ये डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल का चुनाव है, ये चुनाव है पंचायती राज सिस्टम नीचे से ऊपर तक जाए, इसका चुनाव है। ये चुनाव इधर उधर की बात करने का नहीं है। इस चुनाव में हम डेवलपमेंट और करप्शन मुक्त और डायनेस्टी मुक्त जम्मू कश्मीर के लिए चुनाव लड़ रहे हैं। मैं अपने भाषणों में इसी तरह की बात करता हूँ। मैं सिर्फ पार्टी का प्रचार नहीं कर रहा, मैं एक अलग मिशन पे भी हूँ, क्योंकि मैं जब जाता हूँ इतने लोगों से इंटरेक्शन कहाँ होगा। जब आज तक जितनी भी बातचीत कोई हुई, अमन की आशा वाले लोग जो आते थे, वो कई सांसद उनसद आते थे ना, वो आकर गिलानी साहब से मिलके चले जाते थे। लेकिन मैं जा रहा हूँ जनता से मिलने। मैं उनसे कहता हूँ क्या गरीब का बेटा यहाँ का मुख्यमंत्री हो सकता है तीन परिवार के अलावा? तो वो इस बात को मानते हैं। मैंने उनसे कहा कि ये पत्थर फेंकना इस्लाम का रास्ता नहीं है। हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब चलते थे तो एक महिला थी जो उन पर कूड़ा पत्थर फेंक देती थी। जब दो दिन नहीं आया तो वो देखने गए, क्या बात है आज कूड़ा नहीं आया। तो हम पत्थर खाकर भी दुआएं दुआ देने वाला ये मज़हब है। ये इस्लाम के दुश्मन है जो लोग जुमा की नमाज़ होती थी और पत्थर चलाते थे। अरे भाई, जुमा जैसे मुबारक दिन पत्थर चलाने को किसने कहा? ये कौन सा इस्लाम का रास्ता है? ये लोग इस्लाम को बदनाम किया इन सेपरेटिस्ट ने, इन टेररिस्ट ने। मैं आज भी कहता हूँ, हम लोग हमदर्दी रखते हैं। नरेंद्र मोदी जी ने साफ तौर पे कहा था कि इस्लाम का रास्ता ये हो, एक हाथ में कुरान, एक हाथ में कलम। मैं उन्हीं का संदेश आज दे रहा हूँ। मैं अपनी पार्टी की बात करने के बाद मैं एक ही बात कहता हूँ, ये मुल्क आपका है, आप हमारे हैं। आप जो नौजवान हथियार उठाए हुए हैं उनकी ज़्यादा लंबी उम्र नहीं होती है, तो हथियार फेंकिए और कलम उठाइए। मैंने उनसे कहा कलम उठाइए और अपने हाथ से अपनी तकदीर लिख लीजिए।
आप आप कहते हैं कि कश्मीरी भी हमारे हैं, बाकी जैसे बाकी देश के और नागरिक हैं, लेकिन जब हुकूक, जब हक देने की बात आती है तो उसमें आप कोताही आधा कर देते हैं, कंजूसी बढ़ देते हैं। 5 अगस्त 2019 के बाद से यहाँ इंटरनेट की सेवाएं टू जी है, वो अब वो हक नहीं मिलना चाहिए कश्मीरियों को, क्यों नहीं मिलना चाहिए?
नहीं, ये पूरा हक है। देखिए, इंटरनेट की जो केबल है वो सब जगह पहुंच गई है, हर गांव तक पहुंचा रहे हैं फाइबर अब केबल जो है, ऑप्टिक फाइबर। और सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए एक निर्णय हुआ, जल्दी जब होगा तो फोर जी या फाइव जी खोल देंगे। सब चीज़, कुछ चीज़ें देखिए सुप्रीम कोर्ट में भी गए ना लोग, सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए दिक्कत हो रही है।
नहीं, उसमें थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट है।
हमारे मोबाइल में तो कोई दिक्कत नहीं हो रही है, और जो घर में लोग वाईफाई भी यूज़ कर रहे हैं वो भी निर्णय होगा। देखिए जम्मू कश्मीर में क्या है, हमारा कमिटमेंट है कि यहाँ 24 घंटे बिजली मिले, पानी सड़क अच्छा हो, खूबसूरत हो, करप्शन फ्री हो, यहाँ सबका साथ सबके विकास के रास्ते पर आगे बढ़ें। लोग दुष्प्रचार कर रहे हैं कोई ज़मीन ले लेगा, अरे कौन ज़मीन ले लेगा? टूरिज़्म अगर होगा, यहाँ 200 होटल बन जाएंगे तो कितने टूरिस्ट आएंगे? मालदीव्स में कितने आते हैं, दुबई में कितने जाते हैं? कौन किसी की ज़मीन लेने वाला है? हमने तो पूरा प्रोटेक्शन दिया है, कोई ज़मीन छीन नहीं सकता किसी की।
जी, एक चीज़ और जो मैं लोगों से यहाँ बातचीत कर रहा था तो उनमें ये डर है कि आपने एक जो लैंड एक्ट में बदलाव किया यूटी एडमिनिस्ट्रेशन ने, तो यहाँ के लोगों को डर है कि बाहर के लोग यहाँ से ज़मीन खरीद लेंगे, बाहर के लोग आ जाएंगे। उस डर को या तो आप लोगों को समझाने में कामयाब नहीं हो रहे हैं या मतलब कन्विंसिंग पावर उस तरह का नहीं है। दिक्कत कहाँ आ रही है, असहमति कहाँ है, कन्फ्यूजन कहाँ है?
देखिए, कोई दिक्कत नहीं है, कोई असहमति नहीं है। गलतफहमी पैदा करने वाले ज़्यादा लोग गलतफहमी पैदा करते हैं। यहाँ के लोगों के जो हक हकूक़ हैं, जो एक हिंदुस्तानी के हैं, जो बिहार के Shahnawaz को है, वहीं कश्मीर को उमर अब्दुल्ला को बराबर का हक है। हमने उनको कहीं से भी एक रत्ती मात्र भी कम हक उनको नहीं है। जो देश के नरेंद्र मोदी जी को हक है, जो अमित शाह जी को हक है, जो राजनाथ जी को हक है, वही हक उमर अब्दुल्ला, महबूबा मुफ्ती को भी है, गुलाम नबी आज़ाद साहब की है, किसी को हक नहीं है।
जी, जो पॉलिटिकल पार्टीज़ आपके राइवल्स हैं उनका कहना है कि कश्मीर के लोग तो 370 चाहते हैं, लेकिन उनकी आवाज़ को अभी दबाया गया है। एक तो सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा है, दूसरा इंटरनेट की सर्विसेज भी नहीं है, मतलब लोग आ नहीं पाते, उनकी बातें सामने आ नहीं पा रही हैं, तो कुछ ऐसा है?
देखिए, कोई ऐसी बात नहीं है। इंटरनेट की प्रॉब्लम पर मैं पहले ही कह चुका हूँ कि ये प्रॉब्लम है।
वो इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि लॉकडाउन के बाद से ऑनलाइन पढ़ाई, तो कश्मीर के बच्चे भी ऑनलाइन पढ़ना चाहते हैं।
नहीं नहीं, ऑनलाइन पढ़ाई उसका भी ध्यान देखिए, उसके जगह बहुत जगह वाईफाई है और ऑनलाइन में भी कोई दिक्कत नहीं।
हमें
मेरा तो टू अच्छा, आज फोर जी आ गया, जब टू जी था तो दिक्कत होती थी कि आज भी अभी भी टू जी से मैं डिबेट कर रहा हूँ।
वाईफाई हम भी जानते हैं कि वाईफाई हर इलाके, ऐसा नहीं कह सकते आप।
ऐसा नहीं है कि टू जी यहाँ का बहुत फास्ट टू जी है, कोई दिक्कत नहीं होती है।
नहीं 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 नहीं, आप <laughs> इस
लेकिन ये गवर्नमेंट का, देखिए, ये एजेंसी का निर्णय है, अभी भी टेररिज्म का ख़तरा है और उसको देखते हुए फैसला है, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहूँगा।
नहीं, वो चीज़ें इस तरह से हो जाती हैं, ठीक है गवर्नमेंट का फैसला है, लेकिन कुछ टेररिस्ट की वजह से या कुछ लोगों के डर की वजह से 90% या ज़्यादातर लोगों का हक मारा जा रहा है।
नहीं, कोई हक नहीं तलफी होगी। हम कश्मीर के लोगों से पूरा प्यार करते हैं, इनको पूरा हक मिलेगा, इनकी पूरी हम चिंता करेंगे, हम इनको कोई दिक्कत आने नहीं देंगे। जम्मू कश्मीर की उम्मीदी उम्मीदों पर सौ टके खड़े उतरेंगे।
एक और मुद्दा है रोशनी एक्ट का। जब सत, सत्यपाल जी मलिक जी जब गवर्नर थे यहाँ के, तो उस वक्त उसको कानून को हटाया गया था। फिर उसके बाद हाई कोर्ट का भी उस पर आदेश आया, वॉइड कर दिया गया। अब जो यहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन है, यूटी एडमिनिस्ट्रेशन है, उसी ने हाई कोर्ट में रिव्यू पिटीशन डाली है। ये ये स्टैंड कैसे बदला?
नहीं, वो नहीं नहीं, कोई बदला स्टैंड नहीं है। देखिए, जो लोग भी किसी का भी ये निकल, जो भी रोशनी एक्ट जिनके लिए था उनके लिए, किसी को लूट की छूट नहीं दी जा रही है। ये पूरी तरह जो लोग इसमें जो ज़मीन पाए हैं जेन्युइन तरीके से, वो सही है, और जिन्होंने लूटने का काम किया उस पर कार्रवाई हो रही है। हाई कोर्ट में प्रोसीडिंग चल रही है, इस पर मुझे ज़्यादा बोलना नहीं है।
नहीं, स्टैंड इसका जब
नहीं, ये मामला सब जुडिस है, मैंने इतना ही बोल दिया।
नहीं नहीं, मैं उस मामले की बात नहीं कर रहा, पर जो
हाई कोर्ट ने ही कहा कि नाम उनके बताने चाहिए थे, नाम बताए गए। और जो लोग ज़मीन लूटे हैं, जिन्होंने इस एक्ट के नाम पे ज़मीन लूटा है, उनके नाम आ गए हैं और ये मामला सब जुडिस है। तो जब जो विषय सब जुडिस होता है उस पर हम इतना ही कह सकते हैं कि रोशनी एक्ट में जिसने भी गलती की वो बख्शे नहीं जाएंगे।
नहीं, उसमें दो चीज़ें हैं। जब शुरुआत में जब बात आई तो ये कहा गया कि लैंड जिहाद की बात आई, लैंड जिहाद की बात आई, ये कहा गया कि कश्मीरी कश्मीरियों को जम्मू में ज़मीन दी गई क्योंकि डेमोग्राफी चेंज करने की कोशिश की जा रही है।
ये मैंने नहीं सुना, पता नहीं किसने कहा, मैंने नहीं कहा।
लेकिन जब नाम आया तो ज़्यादातर लोग जम्मू में वहीं के लोग, हिंदू लोग थे ज़्यादातर। और उसके बाद एक हम ये एक डेवलपमेंट देखते हैं कि यहाँ के,
नहीं, ये परसेप्शन है, ऐसा नहीं, ये सब जुडिस है, जे जांच चल रही है और हाई कोर्ट की निगरानी में चल रही है। तो हाई कोर्ट में जो मामला है, मेरी आपसे दरख्वास्त है इस पर ज़्यादा बातचीत करना सही नहीं होगा, क्योंकि इशू सब जुडिस है। हम ये कह रहे हैं जो हाई कोर्ट में नाम आया उसी पर चर्चा की कि जिन जिन लोगों के नाम थे एनसी कांग्रेस के नेताओं के और कई नेताओं के, कई ब्यूरोक्रेट के, उन पर कार्रवाई होनी चाहिए। और हाई कोर्ट में प्रोसीडिंग चल रही है, रोशनी एक्ट में लोगों ने गड़बड़ी की है, इसलिए जांच हो रही है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, आप ज़्यादा इस पर बोलना नहीं चाहते। कश्मीर को हम तीन हिस्सों में देखते हैं, तीन हिस्सों में बांट सकते हैं, सेंट्रल कश्मीर, साउथ कश्मीर और नॉर्थ कश्मीर। आप मुझे लग रहा है सारे हर इलाकों में गए होंगे, तो आप BJP को कहाँ ज़्यादा बेस देख रहे हैं, उम्मीद ज़्यादा कहाँ है आपको?
देखिए, घाटी के अंदर है कोई मान सकता था कि BJP का परचम ऐसा लहराएगा? कोई नहीं मान सकता था। लेकिन हर जगह हम चुनाव मजबूती से लड़ रहे हैं, कई जगह निर्दलीय लोग लड़ रहे हैं। और जम्मू कश्मीर का रिज़ल्ट ऐसा है कि यहाँ जम्मू में तो कमल खिलता ही है, कश्मीर के अंदर भी कमल खिलेगा। मैं इतना मानता हूँ कि हमारी पार्टी ने, हमारे लिए सबसे बड़ी बात है कि डेमोक्रेसी में लोगों का यकीन बढ़ रहा है, लोग लाइन में लगा के वोट लग के वोट दे रहे हैं। ये कितनी बड़ी बात है ये देश के लिए। वो किसान आंदोलन चल रहा है, इसलिए ये खबर और जगह दिख दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, लेकिन The Lallantop का तो शुक्रिया अदा करते हैं कि आप आकर इस चुनाव को देख रहे हैं, आपकी नज़रों से देखिए, आप बताइए। और वोटिंग है तेरह तारीख को, आप देखिएगा कैसी कैसी कतार है। तो लोग वोट कर रहे हैं साहब, लोग इस मुल्क से में यकीन रखते हैं, लोगों को पता है कि यहाँ डेवलपमेंट होना चाहिए। और डेवलपमेंट जो इन्होंने नाइंसाफ़ी जिन लोगों ने की है, नरेंद्र मोदी जी उसको इंसाफ में बदल कर दिखाएंगे। हम यहाँ के लोगों पर उम्मीदों पर खड़े उतरेंगे। हम ज़ात धर्म पर यकीन, राज ज़ात धर्म पर बंटवारे की राजनीति नहीं करते। हम सबका साथ, सबका विकास, सबके विश्वास की पार्टी है और करके दिखाएं।
आ, आप वीडियोस लगातार आपकी रैलीज वगैरह के डालते हैं, सोशल मीडिया पर डालते हैं, लोगों का रिएक्शन ये आता है कुछ लोगों का कि ये स्टेज है, सारा अरेंज किया हुआ है, भीड़ अरेंज की गई है आपने, ये इनके इन प्रकार
चलिए ना, कल मैं दावत देता हूँ, मैं आपको बारह तारीख के, मैं कल के बडगाम की सभा की, आज की, और कल बोट की जो रैली है वो, और कल भी सभा है। मैं The Lallantop को कहता हूँ कि आप मेरे साथ चलिए। मैं आपको ये चुनौती नहीं दे रहा हूँ, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आप आइए, देखिए स्टेज कहाँ है।
बिल्कुल।
बिहारी आए हैं क्या यहाँ? एक बिहारी है, बाकी सब कश्मीरी मिलेंगे आपको।
चुनाव चल रहा है, सिक्योरिटी का भी कंसर्न है। कुछ महीनों पहले हमने देखा कि सरपंचों पर हमले हुए, BJP के जो लीडर्स हैं उन पर हमले हुए, कुछ की हत्या भी हुई। तो ये दोबारा से आप भरोसा गेन कर पाए सिक्योरिटी को लेकर कि लोग BJP से जुड़े हैं, क्योंकि एक सिक्योरिटी का चैलेंज तो है, थ्रेट तो है ही टेररिस्ट का।
नहीं, सिक्योरिटी का जो थ्रेट है वो एक रहता ही है, और मैं मानता हूँ कि उस थ्रेट को एजेंसी जो है वो देख रही है और कोई दिक्कत नहीं होगी। टेररिज्म तो ख़ात्मे पर है, जब दिया बुझने लगता है तो वो ज़ोर से जलता है।
टेररिस्ट अफेक्टेड ज़्यादा इलाका साउथ कश्मीर का है और वहाँ पर वोटिंग भी बहुत ज़्यादा नहीं हो रही है। आपको
दो ही ज़िले में साहब, ये मत कहिए पूरे साउथ कश्मीर में नहीं है ऐसा। शोपियां और पुलवामा, ये दो जगह नहीं, वो सब जगह वोट हो रहा है, सिर्फ शोपियां और पुलवामा में, क्योंकि उस दिन तीन टेररिस्ट भी मारे गए, थोड़ा वोटिंग पे प्रभाव पड़ा।
अनंतनाग, कुलगाम,
ये कश्मीर में वोटिंग हो रही है, ये संदेश जाना
तो ये जो ये अफेक्टेड एरियाज हैं वहाँ पर भी क्या टेररिज्म के डर से लोग नहीं आ रहे हैं या उनका?
चाहिए। देखिए, फिर भी वोट करने आ रहे हैं, पहले से ज़्यादा हो रही है।
शोपियां और पुलवामा में भी पहले से ज़्यादा हो रही है। मैं खुद गया हूँ ना उन ज़िलों के अंदर, लोगों का रिस्पांस देखा है और मैं निडर होकर जाता हूँ। जो पार्टी ने कहा जाता हूँ और जाके देखता हूँ कि किस तरह लोगों का लोकतंत्र मोहब्बत है। अब कहीं डर पैदा कर देंगे थोड़े एक दो जगह तो है, लेकिन पूरे कश्मीर में वोटिंग हो रही है।
Shahnawaz जी, आपका मुद्दा है डेवलपमेंट का और आपके जो विपक्षी हैं उनका मुद्दा है 370 को दोबारा से बहाल करना, स्टेटहुड की मांग है, थ्री फाइव, थर्टी फाइव ए की मांग है। अगर चुनाव में मैंडेट उनको मिलता है, गुपकार अलायंस वाली पार्टीज को मिलता है, तो क्या ये मान लिया जाए कि 370 लोग यहाँ के चाहते हैं, आपने यहाँ के लोगों की इच्छा के बगैर ये फैसला लिया, क्या इस तरह का?
देखिए साहब, एकदम कंफ्यूजन मत रखिए। ये चुनाव है डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल का। ये डेवलपमेंट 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 के लिए चुनाव है। ज़िला परिषद, जो आपके बिहार यूपी के दर्शक देख रहे होंगे, ज़िला परिषद का चुनाव है।
लेकिन अगर ये डेवलपमेंट हार जाता है आपका,
इसमें और भाई कई जगह कई जगह हम नहीं जीतेंगे, कई जगह वो जीतेंगे। हमारे लिए जीत यही है, नतीजे से पहले ही जीत है कि लंबी कतार में लोग डेवलपमेंट के लिए वोट दे रहे हैं। और जो लोग डेमोक्रेसी के ख़िलाफ़ हैं उनके, उनको सोचना चाहिए कि इतनी बड़ी तादाद में वोटिंग क्यों हो रही है। ये तो बड़ी अच्छी बात है, हम जीतें और हारें ये सवाल नहीं है, देश को जीतना चाहिए। और देश जीत रहा है कि लंबी तादाद, बहुत लंबी लंबी कतार है और लोग वोट दे रहे हैं, डेमोक्रेसी में यकीन कर रहे हैं, ये कोई छोटी बात नहीं है।
चलिए वो दो तीन पार्टीज, तीन चार पार्टीज एक साथ हैं, बड़ी बड़ी पार्टीज जो हैं, पीडीपी हुई, एनसी हुई या सज्जाद लोन जी की पार्टी हुई, आपको ज़्यादा बड़ा चैलेंज किस पार्टी से लग रहा है?
कोई पार्टी से चैलेंज नहीं है। हम चुनाव लड़ रहे हैं, हम घाटी में पहले बहुत बड़ी ताकत नहीं थे, लेकिन आज हर जगह हम चुनाव लड़ रहे हैं, BJP का झंडा लहरा रहा है, यही हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। और मैं मानता हूँ कोई कितनी सीट जीते हारे ये सवाल नहीं है, ये देश जीतना चाहिए, लोकतंत्र जीतना चाहिए, और लोकतंत्र जीत रहा है।
महबूबा मुफ्ती, महबूबा मुफ्ती जी कह रहे हैं कि आप उनको प्रचार ही नहीं करने दे रहे हैं, नज़रबंद कर रखा है यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन ने, चुनाव में धांधली हो रही है।
अरे एकदम, अब महबूबा देखिए पहले ही हार मान नहीं है, वो कह रही हैं धांधली हो रही है। अरे डेवलपमेंट पे बोल कुछ नहीं रही है, वो खुद घर में रहती है कि वीडियो बना लेती हैं, आराम की आदत है, ज़रा जाती। कई जगह मेरी भी सभा बडगाम में थी, जिस दिन उनकी कैंसिल हुई, प्रशासन ने मुझे कहा कि आज वोटिंग आप मत जाइए, मैं नहीं गया। मैंने तो ड्रामा नहीं किया, वो ड्रामे पे आए थे, उनको लग रहा है कि ज़मीन खिसक रही है तो कोई बहाना ले लो,
आप कह रहे हैं महबूबा जी ड्रामा कर रही हैं।
तो ड्रामा ही कर रही हैं और क्या कर रही हैं। आज तक तो ये डायनेस्टी पॉलिटिक्स वाले यही करते हैं। पूरा फ्री एंड फेयर पोल है, जाकर देखिए लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है, एक तरफ अलायंस है, एक तरफ BJP अकेली है, लेकिन एक अपनी पार्टी भी है, आप उसको भी दरकिनार नज़रअंदाज नहीं कर सकते, जिसमें पीडीपी के ही कुछ पुराने नेता अल्ताफ बुखारी।
हाँ वो भी, हाँ वो भी लड़ रही है चुनाव, वो भी चुनाव लड़।
तो आप क्या अपने सहयोगी अपनी पार्टी में देखते हैं?
नहीं, हम तो अपना चुनाव लड़ रहे हैं, जो अपना अपना चुनाव लड़ रहे हैं, जो डेमोक्रेसी में यकीन करके चुनाव लड़ रहे हैं, हम सबका सम्मान करते हैं। हम तो कह रहे हैं महबूबा भी जाएं, प्रचार करें, थोड़ा दूर दूर जाएं, जैसे मैं चार चार घंटा चल के जाता हूँ, जाएं, वो क्यों नहीं जाती? वो अभी भी इधर उधर की बात डेवलपमेंट पे चुप क्यों है, ये सवाल है।
ठीक है, आप जो करीब 20 दिन से यहाँ हैं, हवा आपने नाप ली होगी, पांच फेज के इलेक्शन भी हो चुके हैं। आपको एक नंबर मैं मांगना चाहता हूँ कि कितना आपको लग रहा है कि कितने आपके जो है सीट निकल जाएंगे।
हंड्रेड परसेंट लोकतंत्र जीत रहा है। हमारे लिए व्यक्ति से बड़ा दल और दल से बड़ा देश नहीं, व्यक्ति से बड़ा दल और दल से बड़ा देश।
आप एक नंबर देंगे, एक अनुमान?
हमारे लिए दल का सवाल नहीं है, देश का सवाल है। देश में डेमोक्रेसी में, जम्मू Kashmir में लोगों का लोकतंत्र के अंदर विश्वास बढ़ रहा है। बिहार यूपी की तरह वोटिंग हो रहा है। छोटी बात मानते हैं साहब, हम जीते न जीते, हमारी सीट कम आए ज़्यादा आए, इस पर कोई ध्यान नहीं है। ध्यान ये है लोकतंत्र में लोगों का यकीन बढ़ना, लोकतंत्र में जिस तरह लोग वोट डाल रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है। Kashmir से ये आवाज़ The Lallantop के ज़रिए पूरे हिंदुस्तान में जानी चाहिए कि यहाँ से लोकतंत्र की जीत होगी। यहाँ BJP, पीडीपी, गुपकार गैंग, अपनी पार्टी, कौन जीता हारा ये सवाल नहीं है। मैं पहले कहता हूँ लोकतंत्र जीतेगा, और जब लोकतंत्र जीतेगा तो देश जीतेगा।
आखिरी सवाल, Delhi में प्रोटेस्ट चल रहा है किसानों का 26 नवंबर के बाद से लगातार 16-17 दिन से, लेकिन हाँ चीज़ें ठीक है, आप भी तो खबरें आ रही हैं और एक स्टैंड भी, क्योंकि पार्टी के बड़ा ने, बड़े नेता हैं आप, Kashmir में भी तो किसान है ही ना, तो
मैं तो इधर ही हूँ साहब। देखिए, किसान हमारे भाई हैं, किसानों के लिए हम अच्छा कर रहे हैं। ये विपक्ष के लोग हारे थके लोग उनको भड़काने का काम कर रहे हैं, उनके कंधे को बैसाखी बनाने का काम कर रहे हैं। किसान भाइयों से अपील है, आप हमारे हैं, हम आपके हैं। बातचीत का रास्ता ही एक रास्ता है, सरकार ने बातचीत बंद नहीं किया है।
नहीं, आप ये हमेशा जब किसानों को मूवमेंट हो रहा है, कई सारी बड़ी किसान यूनियंस उसमें शामिल है, आप जो है उस प्रोटेस्ट को कह देते हैं कि जी ये तो विपक्ष के बरगलाए हुए हैं।
नहीं नहीं, मैं उनके प्रोटेस्ट का पूरा हक है।
दूसरा आप कह देते हैं, आप ही की पार्टी के नेता या सरकार में मंत्री कह देते हैं कि नहीं ये तो चाइना और पाकिस्तान वालों ने जो है उनकी चाल है या खालिस्तानी है।
वो किस नहीं नहीं नहीं, मैं हम लोगों ने किसानों से बातचीत की है। नरेंद्र मोदी जी के दिल में किसान बसते हैं। किसान भाइयों से अपील है किसी के बहकावे में ना आए। सरकार उनको बता रही है, उनके जो इश्यूज़ हैं उन इश्यूज़ को हम एड्रेस कर रहे हैं, और ये धरना ख़त्म करें, किसी और को भी दिक्कत ना हो। सरकार के दरवाजे बातचीत के लिए आधी रात में भी किसानों के लिए खुले हैं।
चलिए Shahnawaz जी, शुक्रिया आपका। मैंने इस बहुत कम टेम्परेचर बर्फ़ वाली जगह आपको इतनी देर बिठाए रखा, शुक्रिया, थैंक यू.